जय हिंद दोस्तों वेलकम टू एपी एकाडमी सबसे पहले तो आज हिंदी दिवस है तो उसकी आप सब को बहुत बहुत शुब कामना है तोड़े वी आज हम लोग एक करेंट इशू डिसकस करने जा रहे हैं और इंडिया को अपनी पहली नुक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग शिप आई एनस धुरूव ज अभी कमिशुन हुई है विशाका पटनव में इंडिया को अपना ऐसा पहला जहाज बिला है जिसका नाम है आई इनस धुरूव इस इनडिया ज फर्स नुक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग शिप हमारे इंडिया में यह टेक्नालोजी अभी नहीं थी और ये हमारे इंडिया में ये पहली टेक्नलोजी डबलब हुई है अगर इसके बारे में थोड़ी बात करें इंडिया's first nuclear missile tracking ship INS Drog has been commissioned into the Navy at Vishakha Patna तो बेखिये basically Navy में इसको commission किया गया है और ये इंडिया की अपनी सबसे पहली nuclear missile tracking ship है गिए nuclear missile tracking ship का मतलब एक ऐसा जहाँ जो nuclear missiles को ट्रेक कर सके ट्रेक कर सके कि भई nuclear missiles अगर आ रहे है तो किस तरब से आ रही है कहां से आ रहे है तो ये पहली ऐसी जहाँ हमारा बना है जो कि nuclear missile की tracking कर सकता इसंसे पहले अगर बात करें तो बाकी वर्ड में अगर बात की जाए तो वर्ड में सिर्फ पांच ऐसे देश हैं जिनके पास ऐसी शिप्स हैं जो कि नुक्लियर मिसाइल को ट्रैक कर सकते हैं जिसमें अगर हम बात करें तो फ्रांस, अमेरिका, ब्रेटेन, रशिया और चाइना ये पांच कंट्री ऐसी है जिनके पास नक्याइल कि अविधोड मिसाइल को ट्रैक करना ये सिस्टम इससे पहले सिर्फ 5 देशों के पास था. इंडिया ऐस बिकूम निक्स्ट अवरॉड दिस्टिम नाव इस धी निवल मिसाइल को ट्रैक करना. नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इसका जो आविशकार हुआ है INS Dhruv has been built by हिंदूस्तान शिप्यार्ट in collaboration with DRDO and NTRO देखें बेसिकली ये जो बेसिकली ये जो INS Dhruv है ये बेसिकली हिंदूस्तान शिप्यार्ट एक company है जिसने बनाया है बिल्ड किया है ये और किसके साथ collaboration के साथ DRDO के साथ DRDO आप जानते हैं क्या होता है Defense Research and Development Organization और NTRO की मदद से तो ये बेसिकली INS Dhruv जो है ये हमारे देश का सबसे पहला nuclear missile tracking device है जो की विशाखा पत्नम में commissioned हुआ है and now India has become the sixth country to have missile tracking system so I hope कि आपको INS Dhruv समझ में आया होगा this is all about INS Dhruv and I hope कि आपको जो basic information है वो मिली होगी it's a proud moment for all of the Indians it's a very proud moment that we are having now missile tracking system so guys that's it from now on और I hope कि आपको अमारे ये जो वीडियो है छोटा सा शौट वीडियो है आपको समझ में आया होगा और ये clear हुआ होगा सारी चीजे so guys thank you अगर आपको पसंद आ रहा है तो please like कीजिए subscribe कीजिए और share कीजिए मैं और भी current affairs के जो जो भी current affairs के updates है वो मैं आपको लगातार बताता रहूँगा so guys thank you have a good day ये जे ही जे हैном